मुझे आक्टियंत प्रसन्नता है कि भारत की पहल पर संयुक्तराष्ट संग ने 21 जून को अंतरराष्ट्री योग दिवस के रूप में होशित किया है ये दूसरा वर्ष है जब हम देश और विदेश में बहुत धुमधाम से अंतरराष्ट्री योग दिवस मनाने जा रहे हैं पिछली बार भी बहुत भव्यता से ये दिवस मना था लेकिन इस बार की हमारी अपिक्षा है कि उससे दोगुनी भव्यता से और दोगुनी भागिदारी से इस बार का योग दिवस मनाया जाएगा मैं यह जरूर कहना चाहूंगी कि योग केवल व्यायाम नहीं होता योग व्यायाम और अध्यात्म का सम्मिश्रण होता है इसलिए व्यायाम के बाद व्यक्ति ठकता है लेकिन योग के बाद व्यक्ति ठकता नहीं बलकि उसे एक आत्मिक शान्ती का एहसास होता है यदि आप प्राणायाम से योग शुरू करें और योग निद्रा या शवासन से उसका समापन करें तो उसके बाद आप पूरी तरह तनाव मुक्थ हो जाते हैं और आपके शरीर में एक नई उर्जा और नई स्फूर्थिका संचार होता है योग एक तरफ असाध्य बीमारियों से लड़ने का एक माध्यम है और दूसरी तरफ आध्यात्मिक उर्जा प्रदान करने का जर्या भी है मैं चाहूंगी कि अंतर राष्ट्रिय योग दिवस जिस भव्यता से मनाया जा रहा है उसमें आप सब लोग भागीदार बनेंगे मैं शुब कामनाय देना चाहूंगी उन लोगों को भी जो इस बार भागीदार नहीं बनेंगे लेकिन आप से प्रेरणा प्राप्ट करके नए सिरे से योग को अपनाएंगे और अगली बार भागीदार बनेंगे अंतरःष्टिय योग दिवस को मनाने के लिए हमने अपने सभी विदेश स्थित दूधावासों में भी बहुत बड़ी तैयारी की है देश की से अंतरःष्टिय योग दिवस की सफलता के लिए आप सब को मेरी बहुत बहुत शुब कामनाएं